नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल हेल्थ टिपसिन हिंदी में दोस्तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कुछ ऐसी चीजें जिने खाकर आप अपना ब्लड प्रेशर तो कंट्रोल में करे सकते हैं साथी साथ अपने दिल को भी समस्याओं से बचा कर रख सकते हैं लेकिन इस वीडियो को देखने से पहले प्लीज आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे आप मेरी हर नई वीडियो से अपडेट होते रहें दोस्तों तनावपूर्ण और तेज रफ्तार जिंदगी लोगों में ब्लड प्रेशर की समस्याओं पैदा कर रही है विशेशगों की माने तो जितना घातक हाई ब्लड प्रेशर होता है उतना ही नुकसान दे लो ब्लड प्रेशर भी है लो ब्लड प्रेशर सरीर की वह इस्तिती होती है जिसमें रक्त वाहिनियों में खून का दबाव काफी कम हो जाता है सामान्य रूप से 90 अधिक्तम और 60 मिनीमम MMHG को लो ब्लड प्रेशर की इस्तिती माना जाता है अगर आप भी ब्लड प्रेशर की समस्या से जूज रहे हैं तो आपके लिए कुछ फूर्स हैं जिससे आप इस पर काबू पा सकते है नमबर एक जटा मानसी जटा मानसी नामक एक आयरुएदिक ओश्दी भी लो ब्लड प्रेशर का निदान करने में मददगार है जटा मानसी का कपूर और डाल चिनी के साथ मिश्रन बना कर सेवन कर सकते हैं इसके अलावा जटा मानसी के अरक को पीने से भी लो ब्लड प्रेशर की समस्या से छुटकरा पाया जा सकता है एपसम नमक मैगनीशम सलफेट से इसनान लो बलड प्रेशर को ठीक करने का सबसे सरलतम इलाज है इसके लिए पानी में करीब आदा किलो एपसम नमक मिलाएं और करीब आदा घंटा पानी में बैठें बहतर होगा कि सोने के पहले यह सनान करें इससे आपका बीपी कंट्रोल में रहेगा नमबर दो ड्राइ फ्रूट पचास ग्राम देशी चने वे सो ग्राम किशमिस को रात में सो ग्राम पानी में किसी भी काच के बरतन में भिगो कर रख दें सुभे चनों को किशमिस के साथ अच्छी तरह से चबा चबा कर खाएं और पानी को पी लें यदि देशी चने नैम मिल पाएं तो सिर्फ किशमिस ही लें इस विदी से कुछी सब्ता हमें बलड प्रेशर सामन्ने हो सकता है रात को बादाम की 3-4 गिरी पानी में भिगो दे और सुभे उनका छिलका उतार कर 15 गराम मक्षन और मिश्री के साथ मिलाकर बादाम गिरी को खाने से लो बलड प्रेशर नश्ट होता है हर रोज आवला या सेब के मुरब्बे का सेवन लो बलड प्रेशर में बहुत उप्योगी होता है नमबर 3 पोशक तत्वों की मात्रा बढ़ाए प्रोटीन, विटामिन B और C लो बलड प्रेशर को ठीक रखने में मददगार साबित होते हैं ये पोशक तत्व एंडरिनल गरंती से निकलने वाले हार्मोनों के इस्त्राव में वृद्धिकर लो बलड प्रेशर को तेजी से सामन्य करते हैं लो बलड प्रेशर को दूर करने के लिए ताजे फलो का सेवन करें दिन में करीब तीन से चार बार जूर का सेवन करना फाइदे मन्द होगा जितना संबभ हो सके लो बलड प्रेशर के मरीज दूर का सेवन करें लो बलड प्रेशर को सामने रखने में चुकंदर का जूर भी काफी कारगर होता है जिने लो ब्लड प्रेशर की समस्या है उन्हें रोजाना दो बार चुकंदर का जूस पीना चाहिए हफते भर में आप अपने ब्लड प्रेशर में सुधार पाएंगे इसके अलावा लो ब्लड प्रेशर के मरीजों के लिए पैदल चलना, साइकल चलना और तैरना जैसी कसरते फाइदे मन साबित होती है इन सब के अलावा सबसे जरूरी यह है कि व्यक्ति तनाव और काम की अधिकता से बचे तो दोस्तों यह थी कुछ ऐसी चीजे जिनकी मदद से आप अपने बीपी को कंट्रोल में रख सकते हैं और अगर आपका बीपी कंट्रोल में रहेगा तो यह नूर्मल सी बात है कि आपका हाट भी सुरक्षित रहेगा इसलिए आपको अपने हाट को सुरक्षित रखने के लिए और इस समस्या से बचने के लिए अपने आहर में ये चीजे जरूर सामिल करनी चाहिए आपको जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट कर जरूर बताएं हम आप तक नहीं और बहतरीन जानकारिया पहुंचा सके इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक वशेर करना ना भूले हम आपसे जल्दी ही मिलते हैं एक नहीं जानकारी के साथ तब तक आप अपना ध्यान रखके खुश रहे स्वस्त रहे धन्यवाद